मैं चाहूँगा आप जनता को टटलू के बारे में बताएँ कि जैसे टटलू वर्ड वहाँ पे बहुत चलता है तो इसमें क्या क्या है जिसमें टटलू की, जैसे आपने सोने की ईंट की बात की।
जैसे सोने की ईंट, अब क्या है, आप भी जानते हैं कि व्यक्ति लालची, लालच में आकर के ही फंसता है इन चीज़ों में। तो मेवात में एक बहुत बड़ा षड्यंत्र इस चीज़ के लिए चलता है। अब तो वो कम हो गया है, अब तो इन लोगों ने नई तकनीक का सहायता लेना शुरू कर दिया है। तो नकली सोने की ईंट बेच देना, हीरे बेच देना, एकदम गंवार देहाती बन के आपके पास में आएंगे और देहाती भाषा में ही आपसे बोलेंगे, अरे भाई हमारा तो ये निकला है सारी चीज़ें, और लालच में फंसकर आदमी अपने आप को लुटा बैठता है। तो ऐसे फ्रॉड जिसको अपन कह सकते हैं कि ऐसे काम बड़े चलते थे। अभी इन्होंने टटलूबाज का काम अभी लगभग बंद हो चुका है। अभी साइबर क्राइम और एक नई अश्लील चैट, और साथ ही आपने सुना होगा कि नंबर हैक कर लेना, फिर उससे पैसे मांग लेना, साथ ही अभी एक नई चीज़ और शुरू हुई है, फास्टैग से भी ये पैसे उड़ाने लग गए।
नंबर है। अच्छा।
तो कुछ केसेज अभी बीच में मैं पढ़ रहा था, पेपर में छपा था, पुष्टि तो किसी ने नहीं की उसकी, लेकिन कहीं ना कहीं अंदर खाने वो चल रहा है। तो भाजपा जब सरकार थी तो कार्रवाइयाँ हुई हैं, टटलूबाज गैंग तो लगभग ख़त्म कर दी, बड़े बड़े लोगों को पकड़ा भी था, अच्छी कार्रवाइयाँ हुई हैं। मैंने बताया आपको एनकाउंटर भी हुआ एक गौ तस्कर का, पुलिस ने किया, गौरक्षा चौकियाँ खोली। तो भाजपा की सरकार की मंशा है चीज़ों को काम करने की तो करते हैं, लेकिन वर्तमान की सरकार तुष्टिकरण करती है, इसलिए अपराध का ग्राफ वहाँ बढ़ता ही जा रहा है।
तो भाजपा में भी अभी दो टूक हो रखे हैं, कह रहे हैं कि मतलब एक टूक जैसे अभी पहले सतीश पूनिया जी जब प्रदेश अध्यक्ष थे और वसुंधरा जी थी, तो जैसे ही कार्यकर्ताओं की बात आती थी तो कार्यकर्ता कहते हैं यार हम लोग वसुंधरा गुट के हैं, कोई कहता था सतीश पूनिया गुट के हैं। तो ये क्या कारण है कि मतलब भाजपा के अंदर भी कलह जो चल रही है उसका?
ऐसा कुछ भी नहीं है। भाजपा एक अनुशासित संगठन है और हमारे यहाँ गुटबाजी जैसा कुछ भी नहीं है कि जैसे माननीय वसुंधरा जी राजे हमारे पूर्व मुख्यमंत्री हैं, राष्ट्रीय उपाध्यक्ष हैं, और सतीश जी पूनिया हमारे प्रदेश अध्यक्ष रहे हैं, वर्तमान में उपनेता प्रतिपक्ष हैं। सभी यहाँ संगठन भाव से काम करते हैं। जिसको जो जिम्मेदारी देता है वो अपनी जिम्मेदारी को पूरी निष्ठा और ईमानदारी से निभाता है। पता नहीं ये कौन कार्यकर्ता हैं जो इस प्रकार की बातें फैलाते हैं। आप किसी भी वरिष्ठ नेता या जो एक जिम्मेदार व्यक्ति है उसके मुंह से आप इस प्रकार की बातें नहीं सुनेंगे। हाँ, पारिवारिक रूप में कई बार मनभेद हो सकते हैं पर मतभेद नहीं है। अंतिम लक्ष्य सबका एक ही है कि भारत को विश्वगुरु के स्थान पर स्थापित करना है, उसके लिए सभी लोग काम कर रहे हैं। वो अन्य अन्य संगठनों के माध्यम से या भाजपा में जितने भी कार्यकर्ता हैं सबका लक्ष्य एक ही है।
जैसे कि अभी सचिन पायलट जी ने जन यात्रा भी की, अनशन भी किया, तो आपको क्या लगता है आने वाले समय में कांग्रेस को इसका खामियाजा भुगतना पड़ेगा?
<laughs> ये तो क्या है, एक तरीके से देवरानी जेठानी की लड़ाई है। यहाँ पर मैं अच्छा हूँ, मैं श्रेष्ठ हूँ, इसकी एक लड़ाई उनमें चल रही है। आप देखिए, अपनी ही सर मैं तो मेरे जीवन का एक पहले अनुभव देख रहा हूँ कि सरकार के मंत्री ही सरकार पर प्रश्न चिन्ह लगा रहे हैं। हेमाराम जी चौधरी की अगर अपन बात करें तो भाजपा वाले भी उनकी नाम की कस्में खाते हैं, उनकी ईमानदारी की। और वो व्यक्ति मंच से धाड़ करके कहता है कि गहलोत साहब अगर हिम्मत है तो हमें बताएँ तो सही वो पैसे कौन से हैं, किसने दिए, क्या है। राजेंद्र गुड़ा वर्तमान सरकार में मंत्री हैं, वो कहते हैं कि हमारी सरकार का अलाइनमेंट खराब है, हमारी सरकार भ्रष्टाचार में डूब गई है। तो कहीं ना कहीं नैतिकता या जनता ये सब समझती है, या तो ये बहुत ही ज़्यादा एकदम अपन यूँ कहें नकटे हो चुके हैं।
लेकिन कांग्रेस काल में राज में ही मतलब भ्रष्टाचारियों पर सबसे ज़्यादा मतलब जो कार्रवाई हुई है।
आप एसीबी से निकलवाइए, कार्रवाइयाँ तो होती हैं, पर उनके चालान कितनों के पेश होते हैं या उनके एक वो गवर्नमेंट ऑर्डर होता है वो कितने लोग अधिकारियों का हुआ है। छोटे लोगों पे कार्रवाई हो जाती है, बड़े जो मगरमच्छ हैं भ्रष्टाचार के उन पर एक पर भी कार्रवाई नहीं हुई। और सचिन पायलट साहब भ्रष्टाचार की बातें उठा रहे हैं, तो मैं यहाँ भी कहना चाहूँगा कि चाय के प्याले में तूफान लाने की कोशिश कर रहे हैं वो। साढ़े चार साल तक कहाँ थे आप? सरकार में उप मुख्यमंत्री थे, पीसीसी के अध्यक्ष थे, आपके नेतृत्व में चुनाव लड़ा, बहुत सारी चीज़ें हुई। सरकार जब बनती है तो सौ दिन की कार्य योजना बनाती है, पूर्ववर्ती सरकार की समीक्षा करती है, तब आपने ये मुद्दे क्यों नहीं उठाए? कहीं ना कहीं इसमें भी है कि सत्ता की लोलुपता देखिए इसमें दिखती है। मैं किसी पे कटाक्ष नहीं कर रहा, लेकिन कहीं ना कहीं जनता के मन में ये चीज़ें आ चुकी हैं। और काम करें, काम करके चीज़ों को लें। अब सचिन पायलट साहब अपनी मंशा जाहिर कर चुके हैं सबके सामने, तो वैसे ये सरकार अब ज़्यादा दिन कोई चलने वाली स्थिति में है नहीं, बहुत दो तीन महीने इस सरकार के बच।
अब आपको क्या लग रहा है कि सीएम का चेहरा कौन होगा, वसुंधरा राजे होगी या कोई और होगा? जिस हिसाब से भी प्रदेश अध्यक्ष संसद दिल्ली से प्रदेश अध्यक्ष को लाया गया और जो सांसद हैं चित्तौड़ के उनको प्रदेश अध्यक्ष बनाया गया एमएलए की जगह, तो आपको क्या लगता है कि आने वाले समय में अगर सीएम का चेहरा भी कोई संसद से तो नहीं आए?
देखिए, मैं कोई उस कमेटी का सदस्य तो हूँ नहीं, लेकिन जितना भाजपा को समझता हूँ, भाजपा संगठन के बारे में जानता हूँ, जितना हम सुनते हैं, देखते हैं, जिन लोगों के साथ बैठते हैं, भाजपा में मुख्यमंत्री पद पे कोई चेहरा नहीं है। यहाँ इसमें और क्लियर करके ये एक जिम्मेदारी के रूप में हम लोग इस चीज़ को मानते हैं। हमारे यहाँ पद ना होकर के जिम्मेदारी के रूप में चलते हैं। जो भी केंद्रीय संसदीय समिति जिस भी चीज़ को तय करेगी, जिस भी व्यक्ति के नाम को सहमत होगी, और वो ही भाजपा का चेहरा होगा। सब लोग काम कर रहे हैं, काम करेंगे, जो जिम्मेदारी मिलती जाएगी उस जिम्मेदारी को निभाते जाएंगे।
सतीश पूनिया जी प्रदेश अध्यक्ष रहे, अब उनको उप नेता प्रतिपक्ष बनाया गया, नेता प्रतिपक्ष भी नहीं बनाया गया। मतलब कहाँ प्रदेश अध्यक्ष प्रदेश अध्यक्ष से उपनेता तो आपको क्या लग रहा है कि ये मतलब ये जो बीजेपी ने ये कदम उठाया है कि आने वाले चुनाव में ये कहीं ना कहीं नुकसान तो नहीं देगा वोटों में?
यही तो भाजपा है कि यहाँ कार्यकर्ता को जो भी ज़िम्मेदारी है, कब किसको इस प्रकार से आप देखेंगे तो गुजरात में पहली बार विधायक जो बने थे भूपेंद्र पटेल जी, उनको मुख्यमंत्री बना दिया गया। इस प्रकार के प्रश्न वहाँ भी उठे। ऐसे प्रश्न माननीय नरेंद्र मोदी जी के लिए भी उठे कि पहली बार ही विधायक बने और सीधे सीएम बना दिए, पहली बार संसद बने, प्रधानमंत्री बना दिए। व्यक्ति को यथा योग्य कार्य क्षमता के आधार पर काम देना, ये भाजपा की रीति नीति और संगठन की कार्य पद्धति है। और इसी कार्य पद्धति से संगठन काम करता है, जिसको जो ज़िम्मेदारी मिलती जाएगी वो उस ज़िम्मेदारी को अपनी पूरी निष्ठा और ईमानदारी के साथ निभाता जाएगा। सतीश पूनिया जी तीन वर्ष अध्यक्ष रहे, तीन वर्ष का कार्यकाल होता है, उसके बाद में किसी अन्य को ज़िम्मेदारी मिलनी थी तो उनको ज़िम्मेदारी दे दी। अभी उनको उपनेता पर ज़िम्मेदारी दी है तो वो उस ज़िम्मेदारी के तहत काम करेंगे। यहाँ तो जो जिसको जो काम दिया, यहाँ कांग्रेस की तरह नहीं है कि या तो हमें बनाओ, नहीं तो हम बगावत कर देंगे, या फिर कोई वंशवाद नहीं है कि मेरे बाप प्रधानमंत्री थे, मेरी दादी प्रधानमंत्री थी तो मुझे प्रधानमंत्री बनाओ, इस प्रकार से तो है नहीं। ये एक अनुशासित और संवैधानिक प्रक्रिया से चलने वाली राजनीतिक दल है और उसी के तहत काम करते हैं। कार्यकर्ता आधारित पार्टी है तो उसी तरीके से काम होंगे, जिसको भी जो ज़िम्मेदारी मिलेगी वो उस ज़िम्मेदारी को निभाएगा।
धन्यवाद।